Hello guys, I am Ricky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. हम लोग फिजिक्स देख रहे थे और इसमें चैप्टर चल रहा था मॉडर्न फिजिक्स, आधुनिक भौतिकी। इसमें जो टॉपिक आज देखने वाले हैं वो है द्रव्यमान ऊर्जा समतुल्यता या Mass Energy Equivalence. तो Mass Energy Equivalence क्या है या द्रव्यमान ऊर्जा समतुल्यता क्या है, इसको हम लोग समझेंगे। लास्ट तक बने रहिएगा, बहुत बेहतरीन वीडियो है। और द्रव्यमान और ऊर्जा की बात हो और साथ ही आइंस्टीन की बात ना हो तो ये कहीं ना कहीं बेईमानी होगी। तो आइंस्टीन साहब ने जो द्रव्यमान ऊर्जा समतुल्यता या द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच संबंधों को बताया है उसको हम लोग आज देखेंगे। और जो भी चीज़ें ऊर्जा के संबंध में, जो मास के संबंध में है उसको हम लोग सीखेंगे। तो द्रव्यमान ऊर्जा समतुल्यता में आइंस्टीन ने द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच एक संबंध स्थापित किया है ना। द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच, द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच, द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच एक संबंध को दिखाया है ना। द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच एक संबंध स्थापित किया, एक संबंध स्थापित किया, स्थापित किया। इन्होंने, आइंस्टीन साहब ने, आइंस्टीन ने जो है द्रव्यमान और ऊर्जा का आपस में संबंध बताया और 1905 में, है ना, सन 1905 ईस्वी में इन्होंने एक आपेक्षिकता का सिद्धांत दिया, आपेक्षिकता का, का सिद्धांत दिया। ये आप लोग जानते हैं कि ये जो रिलेटिविटी थ्योरी है, है ना, आपेक्षिकता का सिद्धांत या रिलेटिविटी थ्योरी, ये आइंस्टीन साहब ने दिया। और इन्होंने द्रव्यमान और ऊर्जा का जो आपस में संबंध है उसको दिखाने का प्रयास किया, बताया, प्रयास का किया, बताया। और साथ ही जो है इसी चीज से ये द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच संबंध से उन्होंने जो फॉर्मूला जो ईजाद किया, उसी फॉर्मूला के चलते हम लोग उसको आज जानते भी हैं इतिहास में कि जो आइंस्टीन साहब हैं उन्होंने ई बराबर एम सी स्क्वायर का फॉर्मूला दिया था। तो वो, वो चीज उन्होंने वो सिद्ध भी किया। तो ये मूल रूप से द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच अगर सही व्याख्या करके उसको सही प्रूव करके दिखाया तो वो आइंस्टीन साहब ने कहा, और इनके संबंध में जो बातें कही गई वो आइंस्टीन के द्वारा कही गई। तो 1905 में आपेक्षिकता का सिद्धांत दिया और उन्होंने कहा कि द्रव्यमान और ऊर्जा एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं है। जो द्रव्यमान है और जो ऊर्जा है, द्रव्यमान और ऊर्जा एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं है, बल्कि दोनों एक दूसरे से संबंधित है। ये बात देखिएगा। इसके पहले जो देखिए, पहले जो भी पदार्थ होता था उसको मैटर से आप पदार्थ को मतलब ये माना जाता था कि वो आकाश का एक रूप है, लेकिन बाद में आइंस्टीन साहब ने यह सिद्ध किया कि वह जो भी पदार्थ है वह क्या है, एक एनर्जी का फॉर्म है।
अगर मान लीजिए आदमी ही क्यों ना हो, कोई जीव जंतु ही क्यों ना हो, वो सिर्फ एक एनर्जी है। इसके पहले पदार्थ की व्याख्या कुछ और थी। कुछ और थी का मतलब क्या था कि पदार्थ को अलग माना जाता था, उसको माना जाता था कि ये बहुत सारे कणों का संघात या और अलग अलग टाइप से डिफाइन की गई थी। लेकिन आइंस्टीन साहब ने जब ई बराबर एम सी स्क्वायर का फॉर्मूला दिया, उन्होंने यह सिद्ध किया कि जो भी पदार्थ है वो सिर्फ और सिर्फ ऊर्जा का फॉर्म है, ऊर्जा का एक रूप है। जो भी पदार्थ है वह ऊर्जा का एक रूप है। ये बात जो है आइंस्टीन साहब ने कहा। तो आपेक्षिकता के सिद्धांत का प्रतिपादन करके यह सिद्ध किया, आपेक्षिकता का सिद्धांत दिया और इसी माध्यम से सिद्ध किया, दिया और सिद्ध किया क्या, और सिद्ध किया है ना कि द्रव्यमान और ऊर्जा एक दूसरे स्वतंत्र नहीं है। कि द्रव्यमान और ऊर्जा, समझिएगा आराम से, द्रव्यमान और ऊर्जा, द्रव्यमान और ऊर्जा एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं है, एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है, स्वतंत्र नहीं है का मतलब क्या हुआ, ऐसा नहीं है कि द्रव्यमान अलग है और ऊर्जा अलग है। जबकि पहले ये बात जो है लोगों के मन में थी कि द्रव्यमान अलग चीज है और ऊर्जा अलग चीज है, लेकिन इन्होंने क्या कहा, द्रव्यमान और ऊर्जा एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं है, जब है ना, बल्कि ये दोनों क्या है, एक दूसरे से संबंधित हैं। द्रव्यमान और ऊर्जा एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं है बल्कि एक दूसरे से संबंधित है, बल्कि एक दूसरे से संबंधित है, एक दूसरे से संबंधित हैं। मतलब कि आप द्रव्यमान और ऊर्जा को स्वतंत्र रूप से अलग-अलग नहीं समझिए, आप क्या समझिए कि द्रव्यमान और ऊर्जा एक दूसरे से संबंधित है, है ना, एक दूसरे से रिलेटेड है। यह बात उन्होंने आपेक्षिकता के सिद्धांत जो 1905 में दिया उसके द्वारा जो है ये सिद्ध करके बताया कि द्रव्यमान और ऊर्जा एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं है बल्कि द्रव्यमान और ऊर्जा एक दूसरे से संबंधित है तथा प्रत्येक पदार्थ में उसके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा भी होती है। और क्या कहा, प्रत्येक पदार्थ में, प्रत्येक पदार्थ में उसके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा भी होती है। प्रत्येक पदार्थ में उसके द्रव्यमान के कारण, मतलब पदार्थ होगा तो उसका द्रव्यमान तो होगा, मास तो होगा, तो प्रत्येक पदार्थ में उसके द्रव्यमान के कारण, है ना, उसके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा उसमें निहित है या उसके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा भी होता है।
ऊर्जा भी होता है। यही तो थ्योरी है, मतलब यही तो बात है, ई बराबर एम सी स्क्वायर जो है इसी से निकला है ना, कि एनर्जी जो प्रत्येक पदार्थ की जो मास होती है, जो द्रव्यमान है, है ना, उसी के कारण ऊर्जा भी उसमें है। अगर मास नहीं होगा तो एनर्जी भी नहीं होगी। तो अब यहां से बात उठती है, अब जितना ज्यादा मास होगा उसमें उतना ही ज्यादा एनर्जी होगी। ये बात जो है इसके पहले आइंस्टीन साहब के पहले इनको किसी ने सिद्ध नहीं किया था, इसलिए आइंस्टीन साहब इन सिद्धांत को लेकर के बहुत फेमस भी हुए, है ना। संपूर्ण नाभिकीय ऊर्जा का मूल स्रोत क्या कहा? संपूर्ण नाभिकीय, संपूर्ण नाभिकीय ऊर्जा का मूल स्रोत, समझेंगे अभी हम लोग इसको, ऊर्जा का मूल स्रोत, संपूर्ण नाभिकीय ऊर्जा का मूल स्रोत है द्रव्यमान का ऊर्जा में परिवर्तन। मूल स्रोत है द्रव्यमान का ऊर्जा में परिवर्तन, द्रव्यमान का ऊर्जा में परिवर्तन। आप जानते हैं कि जो नाभिकीय, जो भी नाभिकीय ऊर्जा है वो क्या है? वह एक रूप से द्रव्यमान का ऊर्जा में परिवर्तन है। जो मास है, है ना, जो मास है उसका एनर्जी में जो चेंजिंग हो जाती है, मास का, द्रव्यमान का ऊर्जा में परिवर्तन, ये क्या है? नाभिकीय ऊर्जा है। न्यूक्लियर एनर्जी जो होती है वो क्या होती है? तो द्रव्यमान का ऊर्जा में परिवर्तन, द्रव्यमान का ऊर्जा में परिवर्तन क्या है? तो नाभिकीय ऊर्जा है। तो पहले में क्या कहा? द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच एक संबंध किसने स्थापित किया? आइंस्टीन साहब ने स्थापित किया। फिर क्या उन्नीस सौ पांच ईस्वी में आपेक्षिकता का, है ना, रिलेट, आपेक्षिकता अर्थात रिलेटिविटी थ्योरी दी, है ना, और इसके द्वारा इस रिलेटिविटी थ्योरी, आपेक्षिकता के सिद्धांत की थ्योरी द्वारा ही यह सिद्ध किया कि द्रव्यमान और ऊर्जा एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं है, मतलब स्वतंत्र नहीं है मतलब एक दूसरे से अलग अलग नहीं है, नहीं है, बल्कि वो एक दूसरे से संबंधित है। यहाँ दो शब्द यूज किया गया, एक स्वतंत्र और एक संबंधित। तो आप द्रव्यमान को और ऊर्जा को अलग अलग नहीं समझिए, ये स्वतंत्र चीज नहीं है, बल्कि ये क्या है, एक दूसरे से रिलेटिव हैं, एक दूसरे के से संबंधित हैं। और क्या कहा कि प्रत्येक पदार्थ, है ना, उसके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा भी होता है। प्रत्येक पदार्थ में उसके द्रव्यमान के कारण, जो भी पदार्थ है अगर उसमें द्रव्यमान है, उसमें मास है, तो उस द्रव्यमान के कारण उसमें ऊर्जा भी होता है, उसमें एनर्जी भी होती है। और संपूर्ण नाभिकीय ऊर्जा का जो मूल स्रोत है वह द्रव्यमान का ऊर्जा में परिवर्तन होता है। द्रव्यमान जब ऊर्जा में परिवर्तित होता है तो आपका वो क्या बनती है, नाभिकीय ऊर्जा। एक चीज का मास जो द्रव्यमान है वह जब ऊर्जा में परिवर्तित होता है तो क्या हो जाती है, वह नाभिकीय ऊर्जा बनती है। तो यहां तक जो आप, आप देख रहे हैं ये आइंस्टीन साहब की थ्योरी है और इसको आज हम लोग जो है अच्छे तरह से जानते भी हैं, इसको पहले से कहीं ना कहीं नाइन टेंथ में भी हम लोग पढ़े हुए हैं। तो और आगे जो आइंस्टीन साहब ने बताया, उन्होंने क्या बताया कि आइंस्टीन ने बताया कि प्रत्येक द्रव्यमान जो, जो प्रत्येक द्रव्यमान है, यहां बार बार क्या लिखे आइंस्टीन साहब, हम सीधा लिखते हैं प्रत्येक द्रव्यमान, है ना, प्रत्येक द्रव्यमान, है ना, इसको हम लोग एम से डिनोट करते हैं, प्रत्येक द्रव्यमान एम कोमा ऊर्जा ई, ऊर्जा, ऊर्जा को एनर्जी कहते हैं, तो हम लोग इसको ई से डिनोट करते हैं। प्रत्येक ऊर्जा ई के समतुल्य है, के समतुल्य है, मतलब क्या, प्रत्येक द्रव्यमान एम, यहां कोमा है, ऊर्जा के समतुल्य है, इसलिए ई बराबर अर्थात एनर्जी बराबर एम सी स्क्वायर, ई बराबर एम सी स्क्वायर। इन्होंने क्या कहा कि प्रत्येक द्रव्यमान जो है वह ऊर्जा के समतुल्य है, प्रत्येक द्रव्यमान ऊर्जा के समतुल्य है, इसलिए क्या फॉर्मूला लगा, लगा निकाल दिया, ई बराबर एम सी स्क्वायर, अर्थात एनर्जी जो होगी वो किसी पदार्थ के द्रव्यमान और सी बराबर जो होता है उसके प्रकाश की चाल के वर्ग का वर्ग, वर्ग प्रकाश के चाल का उतना गुना होता है। तो यहां से अगर आप निकालिएगा तो ई तो आपका एनर्जी हो गया, जान ही रहे हैं, ई बराबर ऊर्जा, एम बराबर मास द्रव्यमान हो गया, सी बराबर जान लीजिए, सी बराबर जानते ही हैं प्रकाश की चाल होता है, सी बराबर प्रकाश की चाल है ना, वेलोसिटी ऑफ लाइट, और ये कितना होता है three into ten to the power eight metre प्रति सेकेंड, है ना। ये जो है ten to three into ten to the power eight metre per second, ये क्या होती है, तो यह प्रकाश की चाल होती है। तो अब यहाँ पे आप समझ गए कि ई बराबर एम मतलब एम मतलब द्रव्यमान गुना आप कह सकते हैं प्रकाश की चाल का वर्ग या प्रकाश की चाल का स्क्वायर, यह भी आप इसको लिख सकते हैं। तो सी बराबर प्रकाश की चाल जो होती है three into ten to the power eight metre per second. तो यह उन्होंने फॉर्मूला दिया। और सी में जो प्रकाश की चाल है ये निर्वात में प्रकाश की चाल भी आप लिख सकते हैं, निर्वात में मतलब प्रकाश की चाल जो होगी निर्वात में, निर्वात में प्रकाश की चाल, ये हम लिखना भूल गए। सी बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल है ना, velocity of ray, velocity, velocity of light in vacuum, निर्वात में, तो हो गया three into ten eight metre per second. अब देखिए इस तरह से अगर इस फॉर्मूला से हम एक किलोग्राम द्रव्यमान में कितनी एनर्जी है यह भी तो निकाल सकते हैं, क्योंकि जब द्रव्यमान ही ऊर्जा बनता है और हमारे पास फॉर्मूला भी आइंस्टीन साहब का दिया हुआ है तो हम इसको बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर बात करते हैं कि एक किलोग्राम अगर कोई पदार्थ है, किसी पदार्थ का वजन, किसी पदार्थ का मास अगर वन के जी है तो उससे कितनी एनर्जी उसमें निकल सकती है। तो यहाँ पर एक, यहाँ पर मान लीजिए हम इसको ट्राई करना चाहेंगे कि एक किलोग्राम द्रव्यमान, अगर हम एम का मान एक किलोग्राम रख देते हैं, है ना, द्रव्यमान का मान एक किलोग्राम हो गया, ठीक है ना, तो एक किलोग्राम द्रव्यमान के समतुल्य, एक किलोग्राम द्रव्यमान द्रव्यमान के समतुल्य ऊर्जा, यह अगर निकालना चाहेंगे तो वह कैसे निकलेगा? समतुल्य ऊर्जा, ये जब आप निकालिएगा एक किलोग्राम द्रव्यमान का समतुल्य ऊर्जा, तो मित्र आप इस फॉर्मूला पर बना बैठा सेट कर दीजिएगा, एम का मान कितना हो जाएगा? एक किलोग्राम। तो यहाँ ई ऊर्जा जो है ई बराबर हो जाएगा एम द्रव्यमान एक किलोग्राम, तो यहाँ एक किलोग्राम लिख देंगे, इंटू जो सी स्क्वायर है, सी की value three into ten to the power eight metre per second, यहाँ जानते हैं सी है और इसका क्या है three into ten to the power eight metre per second, ये जो है इसकी चाल दी गई है सी का। तो यहाँ थ्री वन इंटू सी का स्क्वायर मतलब three into ten to the power eight का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा। यहां से अब आप इसको निकालिएगा तो ये वन तो वन रहेगा इंटू ये दो बार तीन का स्क्वायर हुआ तो दो बार तीन गुना तीन लिखेंगे, है ना, तीन गुना तीन दो बार, और फिर गुना यहाँ टेन टू the power eight को भी दो बार लिखेंगे, ten to the power eight into ten to the power eight, ये हो जाएगा तीन तिया नौ गुना दस पर पावर सोलह, है ना, nine into ten to the power sixteen, और ये क्या निकल जाएगा इतना जूल। ये किस फॉर्म में आएगा, एनर्जी है, ये जूल में आएगा। तो यहां से अगर यदि आप एक किलोग्राम ऊर्जा, यहां देखिएगा द्रव्यमान एक किलोग्राम रखा ना हमने, तो एक किलोग्राम ऊर्जा या एक किलोग्राम द्रव्यमान का कोई पदार्थ है, अगर उसके समतुल्य ऊर्जा निकालेंगे तो वह कितना होगा मित्र, nine into ten to the power sixteen joule, है ना, nine into ten to the power sixteen joule. यह जो है आपको याद रखने योग्य बात है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप निकालना चाहेंगे तो याद रखना चाहेंगे रख लीजिए कि अगर एक किलोग्राम द्रव्यमान का समतुल्य ऊर्जा कितना होगा तो nine into ten to the power sixteen joule होगा। ये चीजें जो है आइंस्टीन साहब के पहले किसी ने नहीं निकाली थी, और यह किसने दिया, आइंस्टीन साहब ने ये थ्योरी दी, और ये बहुत बहुत बड़ी बात थी, है ना। ई बराबर एम सी स्क्वायर जब इसका इजाद हुआ था पूरी दुनिया में तहलका मच गया था, है ना। इसी पे बहुत सारे बम वगैरह भी बनाए गए, आप जानते ही हैं। तो आइंस्टीन की, आइंस्टीन साहब की ये बहुत बड़ी देन थी ई बराबर एम सी स्क्वायर, और इसके लिए उनको बहुत ही याद किया जाता है। तो इससे हम लोग क्या करते हैं, किसी भी जो द्रव्यमान किसी पदार्थ का अगर आपको मास मालूम है तो आप उसकी एनर्जी को बहुत ही आसान तरीके से निकाल सकते हैं। छोटा सा फॉर्मूला है लेकिन बिजली है, तहलका है, है ना। तो इससे ये हो गया, ठीक है। और देखिए अगर मान लीजिए कि किसी चीज़ का एम किलोग्राम का अगर द्रव्यमान, अगर इसमें आप कहना चाहेंगे तो जितना का द्रव्यमान लॉस होगा उतना का ही एनर्जी आपको गेन होगा, है ना। अगर यदि आप एम किलोग्राम का द्रव्यमान लुप्त होने पर वह कितनी ऊर्जा देगी, तो एम सी स्क्वायर ऊर्जा देगी। यहां आप देख रहे हैं कि एक किलोग्राम द्रव्यमान का मान एक रखा हमने, तो वो कितना ऊर्जा दे रही है, nine into ten power sixteen. तो ऐसे ही अगर मान लीजिए एम किलोग्राम द्रव, एम किलोग्राम द्रव्यमान रख दिया जाए, है ना, एम किलोग्राम द्रव्यमान, एम किलोग्राम द्रव्यमान, अगर m किलोग्राम द्रव्यमान लुप्त होने पर इतना, अगर अगर आप चाहेंगे कि इतना द्रव्यमान को हम लुप्त करें या इतना द्रव्यमान में कितनी ऊर्जा होगी, तो m किलोग्राम द्रव्यमान लुप्त होने पर, है ना, लुप्त होने पर M C square joule, M C square joule ऊर्जा उत्पन्न करेगी। इतना स्क्वायर जूल ऊर्जा, है ना, उत्पन्न करेगी या इतना जूल ऊर्जा उत्पन्न होती है, जो समझिए उत्पन्न होती है। मतलब कि अगर यदि m किलोग्राम का कोई द्रव्यमान का कोई वस्तु है, है ना, उसका द्रव्यमान m किलोग्राम है, तो वह आपको कितना ऊर्जा देगा, है ना। M किलोग्राम का अगर किसी वस्तु का द्रव्यमान m है तो वह अगर लुप्त होगा और तो वह एनर्जी कितनी देगी, mc स्क्वायर और जूल, है ना, mc स्क्वायर जूल ऊर्जा उत्पन्न होगी। M अगर m किलोग्राम का द्रव्यमान लुप्त होगा तो वह mc स्क्वायर जूल ऊर्जा देगा, क्योंकि आप जानते ही हैं द्रव्यमान के जगह पर m को रखेंगे, है ना, और सी स्क्वायर तो लगेगा ही, एनर्जी का फॉर है जूल में आएगा। तो यहाँ पर याद रखिएगा अगर एक किलोग्राम द्रव्यमान का समतुल्य ऊर्जा पूछा जाए तो एक किलोग्राम का समतुल्य ऊर्जा nine into ten power sixteen joule होगा, और अगर m किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु लुप्त होने पर वो कितनी ऊर्जा देगी, तो वह एम सी स्क्वायर जूल ऊर्जा देगी, क्योंकि द्रव्यमान की जगह पर m रखेंगे तो फिर यही फॉर्मूला आ जाएगा, ठीक है ना। तथा ई जूल ऊर्जा उत्पन्न होने में, अब अगर यहां पर है ई जूल ऊर्जा, है ना, ई जूल ऊर्जा, अगर इतना ऊर्जा उत्पन्न करना हो, है ना, ई जूल ऊर्जा उत्पन्न होने में, उत्पन्न होने में अगर यदि आपको ई जूल ऊर्जा उत्पन्न करनी है तो ई जूल ऊर्जा उत्पन्न होने में ई, है ना, बाय सी स्क्वायर किलोग्राम, यहां पर केजी भी लिख सकते हैं, किलोग्राम भी लिख सकते हैं, है ना, इतना किलोग्राम, ठीक है, द्रव्यमान की क्षति होगी, द्रव्यमान की क्षति होगी। अब इसको समझिए कि क्या कहा जा रहा है, है ना, कि क्षति होगी। बहुत आसान है मित्र, कुछ नहीं है। अगर ई जूल ऊर्जा उत्पन्न होने में, है ना, ई जूल ऊर्जा उत्पन्न होने में E by C square kilogram द्रव्यमान की क्षति होगी या क्षति होती है, जो लिखिए क्षति होती है। अब देखिए ये कहां से हो गया, अगर यदि आप द्रव्यमान का फॉर्मूला ई बराबर निकालेंगे तो ई बराबर क्या होगा, एम सी स्क्वायर, तो वही चीज है, यहां से ई एनर्जी हो गया और सी स्क्वायर तो है ही किलोग्राम, तो ये द्रव्यमान जब किलोग्राम में आया तो यही लिख सकते हैं ई बाय, इसको आप किलोग्राम को एम लिख दीजिए और सी स्क्वायर, तो ई बराबर एम सी स्क्वायर वही हुआ, E by C square kilogram द्रव्यमान की क्षति होती है। अगर ई एनर्जी चाहिए तो उसके लिए किलोग्राम, उसके लिए जो है E by C square into kilogram द्रव्यमान की क्षति होगी। इसी फॉर्मूला को सिर्फ ई जूल ऊर्जा उत्पन्न होने में ई बाय सी स्क्वायर, है ना, किलोग्राम द्रव्यमान की क्षति होती है। तो यह भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन सब उसी फॉर्मूला से ई बराबर एम सी स्क्वायर का ही एक रूप है, आप इसको समझ समझ जाइए। यहाँ पर सी स्क्वायर है, यहाँ किलोग्राम द्रव्यमान है, तो किलोग्राम का एम यहाँ पर आ जाएगा, तो वही हो गया ई बाय ई बराबर एम सी स्क्वायर, उस तरह से भी आप इसको समझ सकते हैं, ठीक है। और इससे स्पष्ट है कि अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होती है और द्रव्यमान की हानि भी होती है, है ना। इससे क्या स्पष्ट होता है कि अभिक्रिया में, इससे स्पष्ट होता है कि स्पष्ट होता है, इससे स्पष्ट होता है कि जिन अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होती है, कि जिन अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होती है, जिन अभिक्रिया में, जिन अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होती है, ऊर्जा उत्पन्न होती, जिन अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होती है उसमें द्रव्यमान की हानि भी होती है, उसमें द्रव्यमान की हानि भी होती है, द्रव्यमान की हानि भी होती है। मतलब कि अगर यदि आप ऊर्जा कहीं पर पैदा कीजिएगा तो उसमें क्या होगा, द्रव्यमान का लॉस होगा। इससे स्पष्ट होता है कि जिन अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होता है, जिस अभिक्रिया में ऊर्जा एनर्जी जो है उत्पन्न होती है, उसमें द्रव्यमान की हानि भी होती है। क्योंकि द्रव्यमान की हानि इसलिए कहा गया, जितना द्रव्यमान की हानि होगी उतना ही एनर्जी मिल रहा है। तो इससे स्पष्ट होता है कि जिन अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होगी, एनर्जी प्रोड्यूस होगी, उसमें द्रव्यमान की हानि भी होती है। जितना ऊर्जा होगा उतना द्रव्यमान की हानि होगी। यह बात जो है इनसे स्पष्ट होता है इन उदाहरणों से कि जब द्रव्यमान और ऊर्जा संबंधित है तो द्रव्यमान ही बाद में ऊर्जा में कन्वर्ट हो रहा है, तो जितना द्रव्यमान होगा उतना एनर्जी होगी, और जितना द्रव्यमान जितना ज़्यादा लुप्त होगा उतना ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होगा, है ना। तो वही इससे स्पष्ट होता है कि जिन अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होती है उसमें द्रव्यमान की हानि भी होती है, ठीक है ना। अब देखिए, अब यहाँ पर अगर एनर्जी की बात कीजिएगा तो दो तरह का सवाल होता है। एक हो, एक है आपका रासायनिक अभिक्रिया में, रासायनिक अभिक्रिया जो आप केमिकल रिएक्शन जिसको बोल रहे हैं, ठीक है ना। और दूसरा है आपका नाभिकीय ऊर्जा, है ना, या जिसको आप नाभिकीय अभिक्रिया कहते हैं, तो वह हो गया नाभिकीय अभिक्रिया, नाभिकीय अभिक्रिया। दोनों को समझ लेंगे, बस इसका जो है ये हो जाएगा। तो अब यहाँ पर अगर आप रासायनिक अभिक्रिया, केमिकल रिएक्शन, और ये है न्यूक्लियर रिएक्शन, नाभिकीय अभिक्रिया, है ना, दोनों को समझिएगा। तो रासायनिक अभिक्रिया में उत्पन्न ऊर्जा अल्प होता है, इसमें जो ऊर्जा होती है उत्पन्न होती है ऊर्जा, इसमें क्या होता है, अल्प होता है, मतलब कम ऊर्जा होती है ना, ऊर्जा इसमें कम होती है, अल्प होती है, और इसके तुल्य द्रव्यमान की हानि भी नगण्य होती है, है ना। इसके तुल्य द्रव्यमान में, इसके तुल्य इसके तुल्य द्रव्यमान की हानि भी नगण्य होती है, इसके तुल्य द्रव्यमान की हानि नगण्य होती है, मतलब ना मात्र होती है, नगण्य होती है। ये हम केमिकल रिएक्शन के बारे में बात हो रही है कि इसमें जो है नगण्य होती है, इसलिए यह माना जाता है कि रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान संरक्षित रहता है, इसलिए यह माना जाता है, इसलिए यह माना जाता है कि रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान संरक्षित रहता है, कि रासायनिक अभिक्रिया में, रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान संरक्षित रहता है, द्रव्यमान संरक्षित रहता है। अब देखिए ये सवाल क्यों उठा, द्रव्यमान संरक्षित रहता है। यहां हम देखिए ये सवाल इसलिए उठा क्योंकि हम रासायनिक अभिक्रिया को जब देखते हैं तो इसमें पाते हैं कि इसमें ऊर्जा बहुत कम, ऊर्जा जो है, एनर्जी जो है बहुत कम मात्रा में होती है। रासायनिक अभिक्रिया में उत्पन्न ऊर्जा बहुत कम होती है, अत्यल्प होती है, तो इसके तुल इस है ना, इसलिए इसके तुल्य द्रव्यमान की हानि नगण्य होती है। तो इसमें जो है द्रव्यमान की हानि बहुत कम होती है, है ना। यह माना जाता है कि रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान संरक्षित रहता है। तो अब यहाँ ये सवाल रासायनिक अभिक्रिया की इसलिए उठती है क्योंकि यहाँ पर सिद्धांत कहता है, इससे स्पष्ट होता है कि जिन अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होगी उसमें द्रव्यमान की हानि होगी। जिस भी अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होगी उसमें द्रव्यमान की हानि होगी। लेकिन रासायनिक अभिक्रिया एक ऐसी भी अभिक्रिया है जिसमें ऊर्जा तो अभी बहुत कम मात्रा में, बहुत कम मात्रा में उत्पन्न होती है, है ना। रासायनिक अभिक्रिया में उत्पन्न ऊर्जा बहुत कम होती है, इसलिए इसके द्रव्यमान की हानि नगण्य होती है, इसमें द्रव्यमान की हानि ज़्यादा नहीं होती है। हम बताना ये चाह रहे हैं बाकी सब अभिक्रिया में ये है, लेकिन रासायनिक अभिक्रिया में क्या होगा, बहुत कम एनर्जी होती है, इसलिए इसमें द्रव्यमान जो है संरक्षित रह जाता है। तो ये एक्सेप्शनल केस है, कौन सा, रासायनिक अभिक्रिया, कि इसमें द्रव्यमान संरक्षित रहता है। बाकी चीज में क्या होता है कि आपको जितना एनर्जी चाहिए उतना मास आपको लुप्त करना होगा, उतना मास आपको जो है डिस्ट्रॉय करना होगा, तब उतनी एनर्जी मिलेगी। लेकिन रासायनिक अभिक्रिया में ऊर्जा कम होती है, है ना, रासायनिक अभिक्रिया में उत्पन्न ऊर्जा बहुत कम होती है, इसके लिए तुल्य द्रव्यमान की हानि बहुत कम होती है। मतलब ये रासायनिक अभिक्रिया ही ऐसा है जिसमें कि द्रव्यमान की हानि नहीं होती है, द्रव्यमान संरक्षित रहती है, और चूंकि ऊर्जा भी बहुत कम है इसलिए इसके साथ ये केस होता है द्रव्यमान इसमें संरक्षित रहता है, लेकिन सब में ऐसी बात नहीं है। तो ये रासायनिक अभिक्रिया की बात हो गई। अब नाभिकीय अभिक्रिया का न्यूक्लियर रिएक्शन में क्या होता है, इसके विपरीत है, जो रासायनिक अभिक्रिया है इसके विपरीत इसमें क्या होती है, है ना, इसमें जो आपका अभिक्रिया है इसमें द्रव्यमान संरक्षण का अनुपालन नहीं करता। यह जो नाभिकीय अभिक्रिया है यह द्रव्यमान संरक्षण का अनुपालन नहीं करता और रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान संरक्षित रहता है। तो अगर नाभिकीय अभिक्रिया में देखिएगा तो इसमें क्या होगा, द्रव्यमान क्षति अधिक होती है, है ना, नाभिकीय अभिक्रिया में द्रव्यमान की क्षति अधिक होती है। तो लिख लीजिए, इसमें द्रव्यमान की क्षति अधिक होती है, द्रव्यमान की क्षति अधिक होती है। किसमें, नाभिकीय अभिक्रिया में द्रव्यमान की क्षति अधिक होती है, ज्यादा द्रव्यमान होती है और ऊर्जा भी अधिक विमुक्त होती है, और ऊर्जा भी और ऊर्जा भी अधिक विमुक्त होती है, मतलब ज्यादा से ज्यादा ऊर्जा इसमें निकलता है, ऊर्जा भी अधिक विमुक्त होती है, मतलब निकलती है, अधिक विमुक्त होती है। तो ये किसका बात है? नाभिकीय अभिक्रिया का, है ना, होती है। और नाभिकीय अभिक्रियाएं द्रव्यमान संरक्षण नियम का अनुपालन नहीं करती। नाभिकीय अभिक्रिया लिख देते हैं शॉर्ट में, नाभिकीय अभिक्रिया, नो फॉर नाभिकीय, ओ फॉर अभिक्रिया, नाभिकीय अभिक्रिया द्रव्यमान संरक्षण नियम का अनुपालन नहीं करती है। द्रव्यमान संरक्षण, द्रव्यमान संरक्षण है ना, नियम का अनुपालन नहीं करती है, संरक्षण नियम का अनुपालन नहीं करती है, अनुपालन नहीं करती है, मतलब इसमें द्रव्यमान संरक्षित नहीं रहता है, नहीं करती है, जबकि रासायनिक ऊर्जा में द्रव्यमान संरक्षित रहता है। तो ये सिर्फ इसलिए बताया गया क्योंकि यहां हम पढ़ते हैं कि जिन अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होती है उसमें द्रव्यमान की हानि होती है, तो रासायनिक अभिक्रिया में ये बात नहीं है, इसमें ऊर्जा विमुक्त भी होती है और द्रव्यमान संरक्षित भी रहता है। इसका मेन कारण यही है कि ऊर्जा बहुत कम इसमें प्रोड्यूस होता है, बहुत कम ऊर्जा निकलती है, इसलिए रासायनिक अभिक्रिया के साथ ये उल्टा केस है। और नाभिकीय अभिक्रिया तो रासायनिक अभिक्रिया का भी उल्टा है, इसमें क्या हुआ है, द्रव्यमान की क्षति अधिक होती है और ऊर्जा भी अधिक विमुक्त होता है, ज्यादा से ज्यादा द्रव्यमान खत्म होगा और एनर्जी भी बहुत ज्यादा प्रोड्यूस करेगा। कौन? नाभिकीय अभिक्रिया। और नाभिकीय अभिक्रिया में द्रव्यमान संरक्षण नियम का अनुपालन नहीं करता है ना, नहीं करता, नहीं करता, नहीं करता। नाभिकीय अभिक्रिया द्रव्यमान संरक्षण नियम का अनुपालन नहीं करता, ये याद रखिएगा। नाभिकीय अभिक्रिया द्रव्यमान संरक्षण नियम का अनुपालन नहीं करता, जबकि रासायनिक अभिक्रिया में जो है द्रव्यमान संरक्षित रहते हैं। इसका मेन कारण है कि रासायनिक अभिक्रिया में ऊर्जा ही बहुत कम, ना मात्र जो है ऊर्जा बहुत कम इसमें प्रोड्यूस होती है, ठीक है। और बाकी चीज के साथ क्या होगा, जित, जि, जितना आप अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होती है उसमें द्रव्यमान की हानि भी उतनी ही होती है, जितना द्रव्यमान का हानि होगा उतना ही ऊर्जा विमुक्त होगा, ये सबके साथ लागू होता है। लेकिन नाभिकीय अभिक्रिया, नाभिकीय अभिक्रिया और रासायनिक अभिक्रिया के साथ थोड़ा सा केस उल्टा है। रासायनिक अभिक्रिया में ऊर्जा बहुत ही कम निकलती है, इसलिए द्रव्यमान संरक्षित रह जाता है, जबकि नाभिकीय अभिक्रिया में द्रव्यमान की क्षति अधिक होती है और ऊर्जा भी अधिक विमुक्त होती है, है ना, इसलिए नाभिकीय अभिक्रिया जो है द्रव्यमान संरक्षण नियम का अनुपालन नहीं करती है। तो ठीक है मित्र, आज हम लोगों ने सीखा द्रव्यमान ऊर्जा समतुल्यता, Mass Energy Equivalence. आज वीडियो को यहीं एंड करते हैं। स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।